Savarkar जी थे, हम तो नहीं थे। अंग्रेजों की माफी तो ये लोग मांगते थे। माफी मांगना इनका आभूषण है।
फिर आपने वही, फिर आपने वही चीज, फिर वो कुछ बोलेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल बोलेंगे तो बोलेंगे, मैं तो सच बोल रहा हूं, सच बोलने में क्या मैं कहां डरता हूं। जब राहुल गांधी नहीं डरेंगे मैं भी नहीं डरूंगा।
अच्छा, तो आप नहीं, आप नहीं,
1942 में सुन लीजिए, सुनिए सुनिए प्रतीक जी, Savarkar जी के माफी पत्र थे या कि नहीं, ये तो मैं हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, क्या लिखा था आपके सामने है। मैं, मैंने तो नहीं, हम माफी हम कभी नहीं मांगेंगे। अगर हम देश की जनता के मुद्दे, अगर उन,
कभी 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 सेलुलर, कभी सेलुलर जेल गए देखने, कभी मौका लगा?
मैं अभी तक नहीं गया, नहीं, बिल्कुल जाएंगे,
कभी मौका लगे जरूर जाना चाहिए रोहन, जरूर जाना चाहिए। और वो जेल, वो जो, अ, छह बाई आठ की, वो जरूर देखना चाहिए और जरूर मौका लगे। मैं, मैं ये मैं नहीं कह रहा हूं कि आप, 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 अ, जाएं ना जाएं, आप प्रवक्ता हैं, देश को घूमना चाहिए, देश को अपनी नजर से देखिए।
बिल्कुल बिल्कुल जाएंगे, बिल्कुल जाएंगे। देखिए मैं आपको, मेरा मुद्दा यहां पे क्या है, मैं आपको एक ही चीज कहना चाहूंगा, बिल्कुल।
एक पार्टी का स्टैंड होता है, एक अपना स्टैंड होता है, और कभी वसंत साठे को भी सुन, आपके सूचना इंफॉर्मेशन ब्रॉडकास्टिंग मिनिस्टर से, और Savarkar पे वो क्या बोलते थे वो भी जरूर सुनना चाहिए आपको, और अपनी नजरिए से देखना चाहिए।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल, हम माफी, मैं आपको यही कहना चाह रहा हूं,
ऑफकोर्स चीजें आप देख सकते हैं, अपना नजरिया आप अपनी तरह से कंसीव भी कर सकते हैं, लेकिन मैं आज ये विषय नहीं था।
बिल्कुल
इन्होंने इलेक्शन 2024 के आसपास छोड़ा आपको सवाल पे, मैं वही आपसे जो मैंने पहले पूछा था मैं उसी सवाल पे आता हूं।
बिल्कुल बिल्कुल,
I love you क्यों नहीं कह देते हैं एक बार?
किसको I love you बोले हैं
अरे भाई हम, हम हमको थोड़ी नहीं कहेंगे आप।
तो किसको कहें?
अरे भाई अब विपक्षी पार्टियों को कहेंगे। वो कह रहे हैं वो ममता बनर्जी जो सोनिया जी के लिए साड़ी भेजती थी, आज क्या कह रही हैं?
देखिए I love you,
अगर आपने राहुल जी को चेहरा बनाया तो नरेंद्र मोदी जी प्रधानमंत्री ही बनेंगे।
देखिए रीजन, बिल्कुल उसका रीजन है, वो I love you का भी एक अलग रीजन मैं बता रहा हूं। हम तो जनता को I love you बोलते हैं, इनको आपत्ति होती है। जैसे ही हम जनता को I love you बोलते हैं, इनका जनता को I hate you चालू हो जाता है। सारे ही राष्ट्रद्रोही, जो इनके खिलाफ सवाल उठाए सारे ही राष्ट्रद्रोही। भैया भारत जो है भारत है, भाजपा भारत नहीं है। भाजपा को क्रिटिसाइज करना राष्ट्रद्रोह नहीं है, ये समझना पड़ेगा इनको। सरकार को क्रिटिसाइज करना राष्ट्रद्रोह नहीं है।
बिल्कुल मैं आपकी बात से सहमत हूं, मैं बिल्कुल आपकी इस बात से सहमत हूं।
ये नौ साल में, नौ साल में प्रतीक जी, मैं आपको प्रतीक जी एक चीज कहूं कि नौ साल से इन्होंने काफी ऐसे स्टेप्स लिए जो विफल थे।
जी हाँ
नोटबंदी, कोई भी आदमी यहां पे कुछ भी बोले, बाहर आप पूछिए, नोटबंदी विफलता, तीन काले कानून। मुझे बताइए देश की जनता के सामने कभी भी ईमानदारी से एक बार भी कहा कि हाँ भाई साहब हमारी गलती हो गई? नहीं। जो भी इनके खिलाफ, जब किसान आंदोलन के मुद्दे पे तीन काले कानून पे हम डिबेट कर रहे थे, सबको देशद्रोही, ये भी देशद्रोही, वो भी, ये सर्टिफिकेट बांटने का लाइसेंस है क्या इनके पास? और अगर लाइसेंस है तो दिखा दे देश के सामने। हम तो जनता की बात करेंगे। राहुल जी ने क्या कहा? देश की जनता की बात की, किसानों की बात की, बेरोजगारी की बात की, महिलाओं की बात की, युवाओं की बात की। अगर आप में हिम्मत है, अगर आप नौ साल से विपक्ष में नहीं सत्ता में, तो आप चैलेंज कीजिए ना, मैं डिबेट के लिए तैयार हूं तो चैलेंज करने के लिए।
जी गौरव भाटिया।
धन्यवाद। देखिए, इन्होंने बात करी वीर Savarkar जी की, तो मैं फिर ये कहूंगा कि या तो ये इंदिरा गांधी जी से ज्यादा ज्ञानी है या उनसे ज्यादा बड़े नेता हैं, क्योंकि आप चेक कर लीजिएगा प्रतीक जी, एक चिट्ठी है वीर Savarkar जी के परिजनों को लिखी इंदिरा गांधी ने। उन्होंने कहा ये वो हमारी भूमि का बेटा है जिसने सब कुछ न्यौछावर कर दिया भारत के लिए। तो इंदिरा गांधी चिट्ठी लिख के तारीफ कर रही है और यहां राहुल गांधी कह रहे हैं मुझे Savarkar मत समझो। अरे Savarkar के जूते की धूल नहीं है राहुल गांधी, मैं बिल्कुल स्पष्ट बता दूं पहली बात। दूसरी बात, और ये तब है जब Savarkar जी का जो तैल चित्र है वो हमारी संसद में है। आप मुझे बताइए, किसी का पोर्ट्रेट अगर संसद में है और राहुल गांधी अगर ये कह रहे हैं, क्या दर्शाता है? ये दर्शाता है कि मुझे लोकतंत्र में, संसद में, न्यायपालिका में, मीडिया में, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया में, ईवीएम में और खासकर जनता में भी विश्वास नहीं है। मुझे केवल इटली पे विश्वास है। मैं छुट्टी पे चला जाता हूं, अपना पिज्जा खा लेता हूं।
नहीं, ये बात आप गलत करते हैं।
कहां से? गलत नहीं कह रहा हूं, एक
नहीं,
कहाँ आ गए?
बात
ये
ये ये ये
सुनिए,
तो इनकी इनकी दुकान ही इस पे चलती है, ये वर्ड पे ही
ये आप नहीं नहीं नहीं, ये आप
क्या गलत बात बोलिए?
चलती है, ये
चलिए
उलझाते हैं फिर आप चीजों को,
तो बेरोजगार हो जाएंगे फिर,
आप बताइए, नहीं बताइए आप एक मिनट, क्या गलत, क्या गलत बात है?
फिर चीजों को उलझा देते हैं आप। भाई आपके स्टे, पूरा स्टेटमेंट सही, लास्ट में आपने इनको कुरेदने वाली बात कर दी।
एक मिनट, हाँ हाँ, क्यों?
क्यों इटली वाली बात क्यों करी आपने भाई?
अच्छा, आ, मैं, मैं और उत्तर दे रहा हूं, एक मिनट, एक मिनट, सुनिए
दुकान ही इस पे चल रही है, रोजगार खत्म हो जाएगा। अगर राहुल गांधी का नाम लेंगे तो बेरोजगार हो जाएंगे, पार्टी निकाल देगी, प्रेस
नहीं, नहीं, आप, आप सुनने दीजिए ना,
सुनिए सुनिए
कॉन्फ्रेंस नहीं करने देगी।
फिर आप, आप भी उत्तेजित हो जाते हैं, सुनने दीजिए।
सुनिए, इसी वक्त शब्द वापस ले लूंगा।
जी।
राहुल गांधी एक बार कहें कि नरेंद्र मोदी जी को चौकीदार चोर है जो कहा था गलत है, मैं माफी मांगता हूं। इसी वक्त सुनिए राहुल गांधी ने क्या कहा, मैं उस पे हूं।
सुप्रीम कोर्ट ने कहा
और दूसरा, जब ये लोग कहते हैं कि हमारे देश के चुने हुए प्रधानमंत्री की कब्र खुदेगी, तो प्रतीक जी वो कैसा है? अभी माफी मांगे, मैं भी शब्द वापस लूंगा।
अशोभनीय है, अशोभनीय है।
हाँ तो बस धन्यवाद। अब, अब आगे बढ़ाते चर्चा को। तो ऐसा नहीं है कि आप हमारे देश के प्रधानमंत्री के लिए गलत शब्द कहेंगे और हम इतना कह दें कि इटली चले जाते हैं, छुई-मुई हो गया, अरे मुझे कुछ ना कहा करो, मुझे बड़ा दर्द होता है। अरे देश के प्रधानमंत्री हैं भैया उनके।
मैं तो आगे बात बढ़ाने की कह रहा हूं, संसद में चर्चा हो।
चलिए अब मैं, अब मैं आगे बढ़ाता हूं, अब मैं आगे बढ़ाता हूं।
हस्तक्षेप शब्द पे पूछ लीजिए ना, क्योंकि मुद्दा तो वही है।
सुनिए, पूरे देश ने आज देखा साढ़े तीन सौ से ज्यादा सीटें आएंगी क्योंकि मेहनत करी है। उस छात्र की तरह है जो हमेशा तैयारी करता है, समर्पित रहता है जनता के प्रति। भैया नहीं बता पाए कितनी आएंगी, हो सकता है कि इस बार डबल डिजिट का आंकड़ा पार ना हो, इसलिए बताएंगे नहीं, सिर्फ मांगेंगे। सोचिए, कभी वो पार्टी, कभी वो पार्टी जो कहती थी कि तुम जाओ बीस सीटों पे लड़ो, तुम दस पे, आज उत्तर प्रदेश में भीख का कटोरा लेके कहती है गठबंधन करो, और दूसरी पार्टी कहती है नहीं करेंगे, जाओ।
मैं जवाब दे दूं।